बांगलादेश में हिंदू ओपर अत्याचार को लेकर राम नगरी आयोध्या में हिंदू संगठन हुए लाम बंद गुलाब बाड़ी से चौक गंटा घर तक निकाला मार्च गुलाब बाड़ी नगर कोतवाली होते हुए जुलोस पहुचा चौक गंटा घर हिंदू संगठनों की मांग बांगलादेश में हिंदू ओपर बंधो अत्याचार बांगलादेश में हिंदू की बहन बेटियों से हो रहा दुराचार बारत में रह रहे रहे रोहिंग्या मसल्मान को बाहर गिया जाए हिंदुवादी नेता संतोष दूबे, राम सुमन मिश्रा गबर, पवंधर दूबे, महन सतिंद्र दास, विश्वनात पांडे, शिशिर दूबे, विजयतिवारी, शोनु मिश्रा और आकाश पाठक आधिका बयान, एक और काड सेवा की जरुरत, सरकार बांगला देश के मामले पर नहीं करती हस्त छे, तो बुलाना पड़ेगा लाखो काड सेवकों को, रोहिंग्या मुसल्मानों को निकालने के लिए होगी एक और काड सेवा, नवंबर तक साशन प्रिशाशन के पास मौका, अगर नवंबर माह तक रोहिंग्या मुसल्मान देश से बाहर नहीं किये गए, तो लाखों की संख्या में जिस तरह बाबरी मस्चित को काड सेवकों ने ढहाया, उसी प्रकार रोहिंग्या मुसल्मानों के अवैर जुगी जोपडी निर्माड को ढहाने का काम काड सेवक करेंगे जुलूस को लेकर अयोध्या पुलिस रही मुस्तैद, मौके पर सिटी मेजिस्ट्रेट भी रहे मौजूद संदेश ये देना चाहते हैं सासरों पिसासत को ये आज क्या कारिकरम रहा है आयोध्या में आप लोगों के जुलूस में आज हम लोग जो है सांती मार्श, पैदल मार्श जो है सांती पून तरीके से किये और सिटी मजिस्ट्रेट साहिब को एक अपना ग्यापन दिया गया कि जो हिंदुस्तान में सबसे बड़ी समस्या रोहुंगिया का है क्योंकि हमारे देश की आबादी वैसे भी 130 करोन के लगभग हो चुती है उसमें से 10 करोन के लगभग ये रोहुंगिया आ गये है जो इसी भी तरीके से आकर और इधर उधर रहते हैं और बाद में हत्याएं लूट अपारण यही सब का अपना काम दंदा करते हैं जिससे हमारे देश में रह रहे हैं लोगों में भय ब्यापते हैं अगर यह रोहुंगिया यहां से हटाए नहीं के अगर यह रोहुंगिया यहां से अपना जो है जाली आधार कार्ड बनवा ले रहे हैं हम लोग ये समस्या बहुत बड़ी है बहुत विक्राल समस्या है लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ अपने परधान मंत्री मानिय श्री नरेद मोधी जी को जिन्होंने इन सभी सिच्वेशन को जाना पहचाना और CAA NRC जैसे कानून को लाने की विवस्था की है और इन उने देश के मुसल्मानों से दिक्कत नहीं है हमारे देश के मुसल्मान जो देश प्रेमी है वो सही है लेकिन जो गदार है उनके साथ ये रोहंगिया वाले मिलकर वही गदारी करते है और उसका व्लेम उन बेचारों पर आता है इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये रोहंगिया ग्यापन दिये थे, ग्यापन देने वाले थे कि हम लोग सांती मार्च, पैदल मार्च निकालेंगे गुलाब बाड़ी से सिविल लाइन तक, समय परसाद मुखट जी पर्तिमा तक निकालेंगे, परसाशन ने हम लोगों को चोग तक जाने दिया, उसके बाद वो कहे कि हम पर जेह मंत्री जी को, मुख मंत्री जी को तीन सिट में ग्यापन दिया गया, कि जो हमारे देश में बंगलादेशी घुषपेट ये रह रहे हैं, उनको भारस से बाहर किया जाए, क्योंकि वो जब तक रहेंगे, उनकी तादाद बढ़ती जा रही है, वो हमारे देश के लिए खत्रा है, यही परधान मंत्री जी से मांग की गई है, कि उनको बाहर किया जाए, नहीं आने वाले समय में बहुत बिकराल समस्या, जिस परकार बंगलादेश में हिंदूों के साथ हो रहा है, उसी परकार ये बंगलादेशी घुषपेटिये हमारे देश में करेंगे. जैसे एक मामला और सामने आया है, जब वहां पर चौक पर आप लोग जुनूस निकाले थे, तो वहां पर एक सामने ये आया है, कि अगर रोहिंगिया बंगलादेशी घुषपेटिये, अगर यहां से नहीं गए, तो कार सेवा को उब रहोंगे और फिर से लाकों कार सेवा किया जाएगा, इसमें क्या कहना चाहरा है? और आज जब देश की बात आ गई है, तो देश के लिए भी कार सेवा करने वाले लोग मौजूद हैं, और उनके जिर में जिसके खून भरा होगा सरीर में, वो कार सेवा करने के लिए आएगा, क्योंकि रोहंगिया हमारे लिए प्रॉबलम नहीं है, तो पूरे हिंदू समा प्रदान मंत्री जी से विनम अग्रा ने वेदन, जिस तरह किसे कहा गया है, जुरूस में, अगर नौंबर तक सासन प्रसासन इसका संग्यान नहीं लेता है, तो उस पर हिंदू संग्ठोनों का क्या रवया होगा आगे, क्या गया जाए अगर प्रसासन जो टाइम दिया ग चानने बे में 6 दिसमबर के दिन मस्रिट ढाई गई थी, उसी परकार 6 दिसमबर को हम लोग बैठा करेंगे, उसमें निल्णे लिया जाए गया, जिस परकार मस्रिद गिराए गई थी, यहां से नस्तान भूद किया गया था, उसी परकार रूहंगिया और गुस्पयटिया गुष्पेटी बंगलादेशी यहां से बाहर किये जाएंगे जिस परकार कार सेवा की गई थी आज हमारा मंदर बनके तयार है उसी परकार मेहनत करेंगे सारे हिंदू एक होकर इस कार को फूड करेंगे मेरा नाम कपर मिश्रा है समासी भी हूं संगठन भी चलता है रामार सुल्मान परसद अध्यागार्निवासी पावंदर जी हम आप से जानना चाहेंगे कि इस जुलूस को लेकर एक युवाओ में जो एक प्रेक्ता दिखी है उसको लेकि आप क्या कहना चाहेंगे देश्भक्ती और देश के लिए रोंगया को भगाने में भी मदद करेगा पहले प्रसासन से अग्रा है उसके बाद हम लोग बाहर निकलेंगे रोंगया को भगाने में सरकार की मदद करेंगे। चोकियों पे सूचना दीजी और पुलिस को बताईए कि यह जानकारी इन से लीजे क्योंकि अगर आप एक दिन यह सोच लिए कि यह काम किसी और का है और आप सांत बैट गए तो जुग्डी जोपड़ी में रहने वाले ही हात्या करते हैं लूट पाट करते हैं जैसे बवरिय गिरों और कच्छा बनियाइन गिरों कि इतने गिरों चले और लोगों की हक्याई हुई कोई पकड़ा नहीं जाता था इसलिए ऐसे लोगों को पकड़ा जाना बहुत जरूरी है मैं यही संदेश दूँगा कि जहां भी मिले जुग्डी जोपड़ी में नई